जय हिंद, जय मेवाड़। प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you. सभी दोस्तों को नमस्कार, मेरा प्रणाम, और मैं स्वयं मेरे गुरु के चरणों में वंदन करता हूँ। अब मेरा जो अपना दिल है, सबसे पहले तो मैं अपने दिल से बात करूंगा मेरे अपने गुरु के बारे में। दोस्तों, मैं पत्रकार भी हूँ, मीडिया जगत से भी हूँ। तो मीडिया जगत में मेरे गुरु हैं श्रीमान सुरेश जी गोयल। सुरेश जी गोयल प्रातःकाल दैनिक के प्रमुख संपादक हैं। सुरेश जी गोयल मेरे तो गुरु हैं ही, लेकिन इस उदयपुर मेवाड़ में कई सारे पत्रकार सुरेश जी के चेले हैं। आज भी श्रीमान सुरेश जी गोयल के चेले दैनिक भास्कर में, नवज्योति में, कई सारे अखबारों में, राजस्थान पत्रिका में, बॉम्बे में, जयपुर में, यानी कि मैं अपने पत्रकारिता में गुरु श्रीमान सुरेश जी गोयल को प्रणाम करता हूँ। आज भी वह बहुत अच्छे लेख लिखते हैं प्रातःकाल में और बहुत ही बढ़िया ट्विटर लिखते हैं। ये तो हो गए मेरे पत्रकारिता के गुरु। मेरे गुरु मेरे पिताजी भी हैं, कारण कि मेरे पिताजी गन्ने का रस का धंधा करते थे। मेरे पिताजी ने मुझको गन्ने का रस बेचना भी सिखाया। किस तरह से बिजनेस किया जाता है यह सबसे पहले मेरे मेरे पिताजी ने सिखाया। चाहे उस ज़माने में मैं दस पैसे की एक गिलास रस बेचता था, कारण कि आज से चालीस साल पहले गन्ने का रस दस पैसे गिलास में मिलता था और मेरे पिताजी ने मुझे बिजनेस करना सिखाया। उसके बाद में बड़ा आदमी बना थोड़ा सा, यानी कि बढ़िया बढ़िया दोस्त भी हुए, कई सारे भी हुए, कई सारे राजनीतिक गुरु भी होते हैं। मैं नेता भी हूँ, नेतागिरी कम करता हूँ बट नेता हूँ भारतीय जनता पार्टी का। तो श्रीमान गुलाब चंद जी कटारिया से मैंने बहुत कुछ सीखा है। ईमानदारी से नेतागिरी करो, ऐसा नहीं कि किसी से पैसे ले लो, किसी से पैसे खाकर काम कर दो किसी का, नो, ईमानदारी से। जिस तरह से कि श्रीमान गुलाब चंद जी कटारिया राजस्थान सरकार के गृह मंत्री है, नेतागिरी में वो मेरे गुरु हैं। एक और गुरु जी है मेरे, बोल्ड रहने की, मतलब किसी से डरना नहीं।
कोई अपने से भिड़ता है तो पीछे नहीं हटना। श्रीमान विजय सिंह चौहान, विजय सिंह जी चौहान भारतीय मजदूर संघ के प्रदेश अध्यक्ष रह चुके हैं। विजय सिंह जी चौहान आरएसईबी में कर्मचारी हैं और राजस्थान विद्युत मंडल आरएसईबी के बहुत बड़े नेता हैं। विजय सिंह जी चौहान के कई सारे चेले हैं, सैकड़ों हजारों की संख्या में, जिसमें से विजय श्रीमाली जिनका कि स्वर्गवास हो गया, वो भी विजय सिंह के चेले हैं। हमारे नगर निगम के उप महापौर लोकेश जी द्विवेदी, वो भी चेले हैं और कई सारे, मैं भी हूँ। कुल मिलाकर अब बात आई भाषणबाजी को हम ख़त्म करते हैं। गुरु क्या होता है, गुरु से हमको क्या फ़ायदा होता है, इस बारे में मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। दोस्तों, गुरु पूरे वर्ल्ड में बनाए जाते हैं। इंग्लिश में उसको टीचर कहते हैं, चाइना में और कोई भाषा में और कुछ कहते होंगे, जापानी में और कुछ कहते होंगे, बट हमारे हिंदुस्तान में टीचर को गुरु कहते हैं, यानी कि गुरु। गुरु से बहुत कुछ सीखने को मिलता है और हर व्यक्ति को गुरु बनाना चाहिए। जैसे कि बेटी, यानी कि बेटी का गुरु माँ होती है। एक माँ अपनी बेटी को कई सारे गुर सिखाती है, रोटी बनाना, सब्जी बनाना, घर में कैसे व्यवस्थाएं की जाती है, ससुराल जाएगी तो क्या-क्या करेगी, यानी कि एक माँ भी बहुत अच्छी गुरु होती है। पिता भी गुरु होते हैं, अपने बेटे बेटी को सिखाते रहते हैं। अब कुछ उदंड छात्र या उदंड छात्राएं गुरु का ज्ञान यानी कि अपने माता-पिता के ज्ञान को ढंग से नहीं रखते हैं तो निश्चित रूप से वो ठोकर खाते हैं। इसके आगे मैं बताने जा रहा हूं गुरु। ऐसा है कि अभी तक कई लोग कहते हैं कि हमारे तो कोई गुरु नहीं है, स्वयंभू हैं हम, आत्मज्ञान हुआ है। ऐसा कुछ नहीं है, वो झूठ बोलता है। आत्मज्ञान एक अलग चीज होती है, लेकिन आत्मज्ञान यानी कि तेरे को आत्मा तेरे अपने आप भी कैसे, कैसे आत्मा तेरे समझ में आ गई भाई? आत्मा के बारे में तेने जिससे समझा, आत्मा क्या होती है जिससे तूने सुना या समझा, या जिसने तेरे को कोई समझाया कि आत्मा भी कोई चीज होती है, तो हे आत्मज्ञानी, जिसको तेने आत्मा के बारे में समझाया वो तेरा गुरु है। इसलिए अपने आप पे घमंड मत कर। किसी गुरु को घमंड नहीं करना चाहिए। मान लो मैं भी हूं, मेरी उम्र भी सिक्सटी क्रॉस कर गई है, बहुत से लोगों को मैंने भी कुछ सिखाया है, सब, सभी फील्ड में सिखाया है, बिजनेस के फील्ड में भी सिखाया। इस न्यूज़ चैनल में आया 20-25 सालों से, तो यहाँ भी मेरे साथ कई लोग काम कर रहे हैं, केबल का काम भी कर रहे हैं, कई न्यूज़ का काम कर रहे हैं। सौ सवा सौ केबल ऑपरेटर है, आपस में मिल बैठ कर एक दूसरे का ज्ञान बढ़ाते हैं। कुल मिलाकर हर व्यक्ति को कहीं से न कहीं से ज्ञान की प्राप्ति होती है। हमें ज्ञान को एक दूसरे को <clears throat> बांटना चाहिए। यानी कि आप एक दोहा सुना होगा, सरस्वती के खजाने की बड़ी अपूर्व बात, सरस्वती के खजाने की बड़ी अपूर्व बात, ज्यों ज्यों खर्चे त्यों तो बढ़त जात। ये सरस्वती के खजाने की बात है, मतलब ज्ञान की बात। ज्ञान इज सरस्वती। बिना सरस्वती के ज्ञान प्राप्त नहीं होता है। परफेक्ट गुरु भी वही बनता है जो जिसने सरस्वती की पूजा की हो, जिसके कंठ में सरस्वती विराजती हो, वो ही अच्छा गुरु है। यानी कि सरस्वती के ज्ञान को बांटते रहना चाहिए। आपके पास पैसा है, आपके पास धन है, धन को बटुआ में रखिए, उसको ज़्यादा मत खर्चो, लेकिन सरस्वती के ज्ञान को बांटते रहिए। अब आई बात एक और नई, आप मेरे से नाराज मत होना क्योंकि हम भी साठ साल के हैं, इसलिए कुछ गुरु जैसी बातें कर रहे हैं, हमारा अपना ज्ञान बांट रहे हैं, इसलिए आप हम पे ऐसा मत समझना कि ये छोगालाल कल का हमें क्या ज्ञान ज्ञान बांट रहा है। ज्ञान तो बच्चे से भी मिल सकता है, छोटी बच्ची से भी ज्ञान मिल सकता है। हर व्यक्ति कहीं से न कहीं से ज्ञान सीख जाता है। तो यानी कि मान लो आप किसी के भी चेले हैं, किसी भी किसी भी फील्ड में चेले हैं, मतलब कई सारे फील्ड होते हैं, चाहे आप मोटर मैकेनिक का काम करते हो, चाहे आप पकौड़ा बनाने का काम करते हो, मिठाई बनाने का काम करते हो, टीचिंग का जॉब है, बैंक में नौकरी करते हो, कहीं आप पटवारी हो, यानी कि सबके गुरु होते हैं। बस अपने गुरु की अच्छी शिक्षा को ध्यान में रखें, गुरु के द्वारा दी गई अच्छी शिक्षा को इस GURU PURNIMA पर मनन करें। मतलब कि मान लो ये सन 2018 है साहब, 2018 है, 26 27 जुलाई है, 2018 27 जुलाई है, तो हर एक व्यक्ति को, यानी कि हर व्यक्ति किसी का न किसी का चेला है, स्टूडेंट है, तो यानी कि हर एक व्यक्ति को मनन करना चाहिए कि सन 2018 में मैंने अपने गुरु द्वारा ली गई शिक्षा से क्या प्राप्त किया है। आप समझ रहे हैं मेरी बात? हर व्यक्ति को हर एक स्टूडेंट को, हर एक चेले को मतलब ये सोचना चाहिए कि इस साल में अपने गुरु से प्राप्त की, की गई शिक्षा से मैंने क्या अच्छा काम किया, क्या उद्धार किया और किसका मैंने भला किया। मतलब अपने गुरुगान को इस साल में क्या किया उसका विश्लेषण करें और अपने गुरु गुरु के द्वारा दी प्राप्त की हुई शिक्षा से, मतलब अपने गुरु ने आपको क्या शिक्षा प्राप्त दी, मान लो मेरे गुरु ने मुझे क्या शिक्षा प्राप्त की, तो आने वाले 2019 में मैं क्या करूँगा, कहाँ मैं जनता की भलाई करूँगा, कहाँ मैं अपने गुरु की दी हुई शिक्षाओं का ध्यान रखूँगा, देश के प्रति क्या ध्यान रखूँगा, माता पिता के प्रति क्या ध्यान रखूँगा, दोस्तों के प्रति क्या ध्यान रखूँगा और अपने डिपार्टमेंट जहाँ मैं काम करता हूँ, चाहे वो मोटर मैकेनिक का वर्कशॉप हो, चाहे पत्रकारिता हो, चाहे मिठाई की दुकान हो, चाहे कलेक्टर हो, एसपी हो, पुलिस हो, यानी कि उस व्यक्ति को यह क्योंकि हर एक व्यक्ति शिष्य है, हर एक व्यक्ति स्टूडेंट है, कहीं न कहीं सीखता है, चाहे वो सौ साल का हो, अस्सी साल का हो, पचास साल का हो, तीस साल का हो। बहुत बहुत धन्यवाद। इस GURU PURNIMA पर उदयपुर वासियों को मेरा बहुत बहुत नमन, धन्यवाद।